हेलो, पिछली वीडियो में हमने Page Layout Tab के पेज सेटअप ग्रुप के बारे में डिटेल में जाना। आज हम इस वीडियो में scale to Fit Group के बारे में और Sheet Options Group के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे scale to Fit Group के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे दी गई है विड्थ, इसके बाद है हाइट और इसके बाद है स्केल। तो इनको हम यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे विड्थ दी गई है, यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे रखा हुआ है। विड्थ का मतलब ये होता है जैसे ये हमारे पास ये हमारे पेजेस हैं, यहाँ पे हमने ये पेज लेआउट पे क्लिक किया, ये पेजेस यहाँ पे बन जाएंगे। बनने के बाद ये कितने पेजेस हैं हमारे, फोर पेजेस। ये नीचे स्टेटस बार में दिया गया है one of four. One of four का मतलब है ये विड्थ के हिसाब से ये फोर पेजेस यहाँ पे बने हुए हैं। तो इसको देखने के लिए कि ये हमारे पास कितने पेजेस हैं, इसको यहाँ पे हम नंबरिंग दे देते हैं। तो नंबरिंग देने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डिज़ाइन टैब बन जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हेडर पे जाएंगे और हेडर पे जाने के बाद यहाँ पे पेज वन ऑफ यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे पेज नंबरिंग आ जाएगी कि हमारे ये जो डॉक्यूमेंट है इसमें कितने पेजेस है। पेज वन ऑफ फोर मतलब ये पहला पेज है। इसके बाद कितने पेजेस बने हुए हैं, फोर पेजेस बने हुए हैं। ये एक पेज है हमारा। इसके बाद ये देखेंगे ये दूसरा पेज आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये दूसरा पेज है। ये देखो टू ऑफ फोर। इसके बाद ये तीसरा पेज है थ्री ऑफ फोर। इसके बाद आगे देखेंगे ये पेजेस फोर ऑफ फोर। तो ये हमारे पास यहाँ पे फोर पेजेस है। इसको हम प्रिंट प्रीव्यू के जरिए भी देख सकते हैं कि ये हमारे पास कितने पेजेस यहाँ पे बने हुए हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू से देखने के लिए कीबोर्ड की shortcut keys control plus function keys F two press करेंगे। ये देखो ये प्रेस की, प्रेस करने के बाद ये इसका प्रिंट प्रीव्यू आ जाएगा। ये हमारे पास फर्स्ट पेज है। यहाँ पे ये देखो वन ऑफ फोर यहाँ पे लिखा हुआ है, ये फर्स्ट पेज है। अगले नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये सेकंड पेज आ गया यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये देखो थर्ड पेज यहाँ पे आ गया। इसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये फोर्थ पेज यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे, ये एस्केप की प्रेस की, फिर यहाँ पे आगे यहाँ पे ये हमारे पास फोर पेजेस है। हम ये चाहते हैं कि जब हम प्रिंट निकालें तो ये जितना भी डेटा है ये थ्री पेजेस में एडजस्ट होके आ जाए। इसको थ्री पेजेस में एडजस्ट करने के लिए हम यहाँ पे Page Layout Tab पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्केल टू फिट इस ग्रुप में आएंगे और आने के बाद यहाँ पे विड्थ, ये जो विड्थ है हम इसको कम करेंगे।
क्योंकि ये जितना भी डेटा है फोर पेजेस का, इसको थ्री में एडजस्ट करना है। तो हम यहाँ पे विड्थ यहाँ पे दिया गया है ऑटोमेटिक, यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दिया गया है जैसे one page, two pages, three pages, हम इसको थ्री पेजेस में करेंगे तो यहाँ पे थ्री पेजेस यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे नंबरिंग चेंज होगी। यहाँ पे दिया गया है पेज वन ऑफ थ्री, पहले यहाँ पे लिखा था पेज वन ऑफ फोर, तो अब यहाँ पे हमने जैसे ही यहाँ पे थ्री पेजेस किया तो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया पेज वन ऑफ थ्री। तो हमारे पास कितने पेजेस है यहाँ पे, तीन पेजेस है। ये देखो ये फर्स्ट, इसके बाद ये सेकंड पेज और इसके बाद ये हमारे पास थर्ड पेज। ये देखो आगे हमारे पास पेजेस नहीं है। तो इस तरह से हम यहाँ पे तीन पेजेस बना सकते हैं। अगर हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो प्रिंट प्रीव्यू में ये तीन पेजेस में एडजस्ट होके आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, प्रेस करने के बाद ये हमारा फर्स्ट पेज है। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो सेकंड पेज आ गया, सेकंड के बाद अगला पेज, ये देखो थर्ड पेज आ गया। तो ये टोटल हमारे पास यहाँ पे जितना भी डेटा था ये थ्री पेजेस में ये एडजस्ट होके आ गया। इसके बाद फिर यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे। करने के बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी डेटा है ये टू पेजेस में एडजस्ट होके आ जाए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे थ्री पेजेस की जगह यहाँ पे टू पेजेस यहाँ पे ये करेंगे। तो अब देखो ये जितना भी डेटा है ये टू पेजेस में एडजस्ट होके आ जाएगा। ये देखो हमारे पास यहाँ पे पेज वन ऑफ टू, मतलब टोटल पेज हमारे पास टू यहाँ पे बन गए और ये फर्स्ट पेज है और अगला पेज देखेंगे ये हमारे पास सेकंड पेज है। तो हमारे पास ये डेटा जो है एडजस्ट होके टू पेजेस में आ गया। अब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया तो ये देखो ये फर्स्ट पेज है, यहाँ पे ये लिखा हुआ आ गया वन ऑफ टू कि हमारे पास टोटल कितने पेज है, टू पेजेस है। ये देखो सेकंड, ये सेकंड पेज है। तो इस तरह से ये हम टू पेजेस में इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी डेटा है ये एक पेज में एडजस्ट हो जाए तो हम यहाँ पे टू पेजेस की जगह यहाँ पे हम करेंगे वन पेज, यहाँ पे वन पेज किया तो अब देखो ये जितना भी डेटा था ये वन पेज में यहाँ पे एडजस्ट हो गया है। ये देखो पेज वन ऑफ वन की एक ही पेज में ये सारा डेटा यहाँ पे एडजस्ट हो गया। अब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे कि ये एक पेज में एडजस्ट हुआ कि नहीं हुआ। तो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, कंट्रोल F2 press करने के बाद ये देखो ये जितना भी डेटा था ये एक पेज में यहाँ पे एडजस्ट होके यहाँ पे आ गया। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। इसके बाद यहाँ पे बिट्स को हम यहाँ पे ऑटोमेटिक रखेंगे। ऑटोमेटिक रखने के बाद अगला है हाइट। तो हाइट को समझने के लिए हम ये सेकंड शीट को यहाँ पे ओपन करेंगे। यहाँ पे सेकंड शीट ये आ गई। जैसे ये हमारे यहाँ पे फोर पेजेस बने हुए हैं तो इसको भी हम यहाँ पे नंबरिंग देंगे। तो नंबरिंग देने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे हेडर पे। हेडर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे। डिज़ाइन टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हेडर पे क्लिक करेंगे। हेडर पे क्लिक करने के बाद पेज वन ऑफ यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे पेज नंबरिंग आ जाएगी कि हमारे पास कितने पेजेस हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है पेज वन ऑफ फोर, हमारे पास यहाँ पे फोर पेजेस है। तो ये फोर पेजेस हमारे पास है। ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद इसको स्क्रॉल किया, ये सेकंड पेज है, इसके बाद फिर स्क्रॉल किया इसको, ये थर्ड पेज है, इसके बाद फिर स्क्रॉल किया, ये फोर्थ पेज है, और आगे देखो ये हमारे पास कोई भी पेज नहीं है। तो इस डेटा को हम थ्री पेजेस में एडजस्ट करना चाहते हैं। Page Layout Tab पे जाएंगे, इसके बाद Scale to Fit Group में जाएंगे और यहाँ पे दिया गया हाइट, यहाँ पे फोर पेजेस है तो हम यहाँ पे करेंगे थ्री पेजेस। यहाँ पे थ्री पेजेस किया तो थ्री पेजेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे अपने आप ही लिखा हुआ आ गया पेजेस वन ऑफ थ्री कि ये जो है हमारे पास यहाँ पे थ्री पेजेस बन गए हैं। ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद ये सेकंड पेज है, इसके बाद ये थर्ड पेज है और इसके बाद कोई भी आगे पेज नहीं होगा। ये देखो कोई भी आगे पेज नहीं है। तो इसके यहाँ पे तीन पेजेस बन गए हैं। इसका हम प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस करने के बाद तो ये देखो इसका प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे लिखा हुआ है वन ऑफ थ्री, इसके तीन पेजेस यहाँ पे बन गए हैं। ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद ये सेकंड पेज है, इसके बाद ये थर्ड पेज है। तो ये जितना भी डेटा था ये थ्री पेजेस में यहाँ पे एडजस्ट होके आ गया। अब यही डेटा अगर हम चाहते हैं कि टू पेजेस में एडजस्ट होके आ जाए तो यहाँ पे हम एस्केप की प्रेस करेंगे और थ्री पेजेस की जगह यहाँ पे हम टू पेजेस कर देंगे। यहाँ पे टू पेजेस किया, टू पेजेस करने के बाद ये देखो ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद स्क्रॉल किया, स्क्रॉल करने के बाद ये सेकंड पेज है, ये देखो यहाँ पे सेकंड पेज दिया गया है। इसके बाद आगे जो है ये पेज नहीं होगा, ये देखो आगे पेज नहीं है। तो इस प्रकार हम इसको टू पेजेस में भी एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, कंट्रोल एफ टू प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये देखो टोटल पेजेस हमारे पास टू है, वन ऑफ टू लिखा हुआ है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये सेकंड पेज आ जाएगा। इसके बाद आगे कोई भी पेज नहीं है। अगर इसी को हम वन पेज में एडजस्ट करना चाहते हैं तो इसको एस्केप की प्रेस की और यहाँ पे वन पेज, यहाँ पे वन पेज यहाँ पे क्लिक किया तो अब ये जितना भी डेटा है ये वन पेज में एडजस्ट हो गया है। तो ये देखो स्टेटस बार में वन ऑफ वन कि इसका एक ही पेज बन गया है। इसका प्रिंट प्रीव्यू हम यहाँ पे चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, ये प्रिंट प्रीव्यू आ गया। तो ये जितना भी डेटा था ये एक पेज में यहाँ पे एडजस्ट होके आ गया। तो इस तरह से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं, चाहे एक पेज में करना है या दो पेज में करना है या तीन पेज में करना है, इसको एडजस्ट करके यहाँ पे इसका प्रिंट निकाल सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। इसके बाद यहाँ पे विड्थ और हाइट को दोनों को ऑटोमेटिक रखा, ये ऑटोमेटिक किया। ऑटोमेटिक रखने के बाद यहाँ पे हमारे पास फोर पेजेस है। तो अगला जो है हमारे पास वो है स्केल। तो स्केल में यहाँ पे 80% दिया गया है। 80% का मतलब ये है अगर हम इस परसेंटेज को कम करेंगे तो ये पेजेस यहाँ पे कम होते जाएंगे। जैसे ही हम इस परसेंटेज को ज़्यादा करेंगे ये पेजेस बढ़ते जाएंगे। सपोज करो ये जितना भी डेटा हमारे पास दिया गया है इसको हम फाइव पेजेस में एडजस्ट करना चाहते हैं, तो हम इस स्केल में परसेंटेज को बढ़ाएंगे। ये देखो 80% है तो यहाँ पे हमने इसको बढ़ाया, 85 किया। तो 85 करने के बाद ये देखो ये जो पेजेस है यहाँ पे पेज वन ऑफ फाइव, ये हमारे पास यहाँ पे कितने पेजेस बन गए हैं, फाइव पेजेस बन गए हैं। जैसे ही हम इसको यहाँ पे परसेंटेज कम करेंगे तो ये जो पेजेस है ये कम होते जाएंगे। ये देखो यहाँ पे परसेंटेज कम की, 85% की जगह हम यहाँ पे 80 किया। 80% करने के बाद ये फोर पेजेस रह गए। अगर हम इसको थ्री पेजेस में लाना चाहते हैं तो फिर परसेंटेज कम करेंगे। ये देखो इसके बाद और कम किया, 60% करने के बाद थ्री पेजेस यहाँ पे बन जाएंगे। तो थ्री पेजेस बन जाएंगे। तो इसका जब हम ये प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो इसके जो है ये यहाँ पे तीन पेजेस बन के आ जाएंगे। ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, कंट्रोल एफ टू प्रेस करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वन ऑफ थ्री, इसके जो है ये तीन पेजेस बन गए हैं। ये नेक्स्ट पेज है, इसके बाद ये नेक्स्ट पेज है, तो ये हमारे पास थ्री पेजेस यहाँ पे बन के आ गए हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। अगर इसको एक पेज में एडजस्ट करने जाते हैं तो एक पेज में भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो हम स्केल को यहाँ पे परसेंटेज यहाँ पे कम करेंगे। ये देखो हमने इसकी परसेंटेज यहाँ पे कम की। ये देखो ये जो परसेंटेज है हमने ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे रखा। तो रखने के बाद ये जितना भी डेटा है ये एक पेज में ये आ जाएगा। इसका हम प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस किया और ये देखो एक पेज में यहाँ पे बन के ये जितना भी डेटा है यहाँ पे एडजस्ट होके आ गया है। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। इसके बाद फिर हम इसको एटी रखेंगे, यहाँ पे एटी किया तो एटी करने के बाद ये देखो फिर ये फोर पेजेस में ये बन जाएगा। तो स्केल के हिसाब से भी हम इसके पेजेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद अगला जो ग्रुप है वो है sheet option group. Sheet option group में हमारे पास यहाँ पे सबसे पहले है ग्रिड लाइन।
तो ग्रिड लाइन क्या होती है, ये देखो जैसे ये सेल है, ये हमें दिखाई दे रहा है, ये ग्रिड लाइन बनी हुई है, ये ये देखो जितने भी हैं ये सारी ग्रिड लाइन है, ये हमें दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे चेक किया हुआ है व्यू, यहाँ पे चेक किया हुआ है, चेक किया हुआ है तो इसका मतलब है ये हमें दिखाई दे रही है। अगर हम इसको अनचेक यहाँ पे कर देंगे तो ये हमें दिखाई नहीं देंगी। यहाँ पे हमें ये दिखाई दे रही हैं, लेकिन जब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो वहाँ पे ये हमें दिखाई नहीं देंगी। ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में ये हमें दिखाई नहीं दे रही है। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है, लेकिन जब इसका प्रिंट निकलेगा तो ये हमें दिखाई नहीं देंगी। अगर हम इन ग्रिड लाइन को हटाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे इसको अनचेक कर देंगे। ये देखो अनचेक किया, अनचेक करने पे ये जितनी भी यहाँ पे ग्रिड लाइन थी वो सभी ग्रिड लाइन यहाँ से हट गई। जब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो प्रिंट प्रीव्यू में भी ये दिखाई नहीं देंगी। ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, कंट्रोल एफ टू प्रेस करने के बाद ये प्रिंट प्रीव्यू इसमें भी ये दिखाई नहीं दे रही है। इसके बाद एस्केप की प्रेस की, इसके बाद इसको चेक रखेंगे यहाँ पे कि ये हमें दिखाई दे, चेक रखा। अब हम ये चाहते हैं कि जब हम प्रिंट प्रीव्यू चेक करें तो ये ग्रिड लाइन हमें दिखाई दे। यहाँ पे दिया गया प्रिंट, इसको भी यहाँ पे चेक करेंगे, दोनों को चेक करके रखेंगे। इसके बाद ये देखो जब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो उसमें ये ग्रिड लाइन बन के आ जाएंगी। ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में ये ग्रिड लाइन हमें दिखाई दे रही है। अगर ये ग्रिड लाइन हटानी है तो हम यहाँ पे एस्केप की प्रेस की और यहाँ पे हम प्रिंट से इसको अनचेक कर देंगे। अनचेक करने से क्या होगा, ये ग्रिड लाइन यहाँ से हट जाएगी। जब हम कंट्रोल एफ टू प्रेस करेंगे ये देखो यहाँ से ये ग्रिड लाइन यहाँ से हट गई। इसके बाद आ गया है हेडिंग और इसमें यहाँ पे दिया गया है व्यू। तो हेडिंग का मतलब ये होता है, जैसे ये हमारे पास यहाँ पे दी गई है कॉलम की हेडिंग, जैसे ये दिया हुआ है ए बी सी डी, ये कॉलम की हेडिंग है। और ये रो की हेडिंग यहाँ पे ये दी गई है वन टू थ्री फोर फाइव, ये रो की हेडिंग दी गई है। तो यहाँ पे इसको चेक किया हुआ है। चेक का मतलब यह है कि ये हमें दिखाई दे रही है। ये देखो ए बी सी डी ये हमें दिखाई दे रही है, वन टू थ्री ये हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये हमें दिखाई ना दे, ना कॉलम की हेडिंग ना रो की हेडिंग, तो हम इसको अनचेक कर देंगे। ये देखो अनचेक किया, देखो यहाँ से ए बी सी डी ये कॉलम की हेडिंग हट गई और यहाँ पे रो की हेडिंग वन टू थ्री फोर ये भी यहाँ से चला गया। इसके बाद फिर हम यहाँ पे हेडिंग को इसको चेक ही रहने देंगे। यहाँ पे इसको चेक किया, चेक करने के बाद जब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये हेडिंग हमें ये ए बी सी डी या वन टू थ्री फोर ये हमें दिखाई नहीं देगा। ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, ये देखो हमें यहाँ पे ना तो कॉलम की हेडिंग ए बी सी डी दिखाई दे रहा है, ना यहाँ पे रो की हेडिंग वन टू थ्री फोर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब हम यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में कॉलम की हेडिंग ए बी सी डी ये भी यहाँ पे शो करना चाहते हैं और रो की हेडिंग वन टू थ्री फोर ये भी यहाँ पे शो करना चाहते हैं। हम यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे और इसके बाद यहाँ पे प्रिंट इसको चेक करेंगे। जब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये हमें रो की हेडिंग ये भी दिखाई देगी और कॉलम की हेडिंग ये भी दिखाई देगी। ये देखो, कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, ये प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे आ गया। ए बी सी डी ई ये कॉलम की हेडिंग है, ये हमें दिखाई दे रही है और यहाँ पे रो की हेडिंग दी गई है वन टू थ्री फोर, ये रो की हेडिंग भी हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो अगले पेज पे क्लिक करेंगे तो अगले पेज में भी ये दिखाई दे रही है। इससे अगले पेज में क्लिक करेंगे, इसमें भी दिखाई दे रही है। इससे अगले पेज में क्लिक करेंगे, इसमें भी कॉलम की हेडिंग और रो की हेडिंग हमें दिखाई दे रही है। तो इस तरह से हम यहाँ पे कॉलम की हेडिंग और रो की हेडिंग यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने scale to fit group के बारे में और शीट ऑप्शन ग्रुप के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।